बच गया बिगोली, बिच गई चुनावी पिसाथ, किसका बजेगा डंका, किसकी होगी मात, आप देखेंगे जारगंड विदान सभा से जुड़ी, हर चर्चा और नतीजे आरपी भारत के साथ, आरपी भारत केवल खबरें और कुछ नहीं बेर्मो में चुनावी सभा को संबोधित करने पहुंचे राजनाथ सिंग रक्षा मंतरी, बोकारों के बेर्मो विदान सभा मकोली के सेंट्र कॉलानी में बेर्मो विदान सभा के प्रत्याशी योगेश्व महतो बातुल जी के समर्थन में देश के रक्षा मंतरी राजनाथ स शुनावी सभा को संबोधित करने पहुंचे इन्होंने केंद्र सरकार और राज्य सरकार के द्वारा किये गए कार्यों वह उपलब्दियों को गिनाने का काम किया गया और विदान सभा के प्रित्याशी योगेश और महतों बाटुल के लिए जनता से वोट करने की अपील की और राज्य में एक स्थाई सरकार बनाने की बात कही बेरवो से सत्यंद्रगरी की रिपोर्ट जी रहे हैं खा रहे हैं भोजगार कमा रहे हैं किसी ने किसी रूप से और आप उनको धंका करके देरा करके करते हैं क्वाटर खाली भगाने का काम तो आप करना चाहते हैं हम बचाने का काम करना चाहते हैं यह हमारे पाकी का भी देश से नित्रों मैं आप सब से कहना बिदान स्वान में मुठमंत्री से कहा कि मानिय मुठमंत्री जी इतन हम आवास नहीं दे पा रहे हैं, सुची में उनका नाम है, आवास नहीं दे पा रहे हैं, मैंने मुख्यमंत्री से कहा, और CCLCMD से भी कहा, और आज आपके सामने मानिय रक्सा मंत्री से बिनम राग्रा करना चाहता हूँ, कि जो अनधराईज क्वाटर है, उसको अधराईज रूप से, अधिक्रित रूप से, परधान मंत्री का आवास का दर्जा दे करके, उनको हम बशाएंगे, संभान के साथ गीने का अधिकार देंगे, यह मैं दिनम राग्रा करना चाहता हूँ, कि आप कोईला मंत्री से बात कर करके, यह नीती में धारंग करें, कि जो अनधराईज क्वाटर है, जो अधराईज क्वाटर करते हैं वो लोग, आज उस क्वाटर को अधराईज रूप से, और परधान मंत्री आवास का दर्जा दे करके, भाठारखन सरकार और भारत सरकार जो परधान मंत्री आवास नहीं है जो हम लगाते हैं प्रदान मंतरी आवास जोजना में वो जो वो भाई शाह में लगा करके उनको भी संभान से जीने का अधिकाल देना चाहते हैं यह हमारा भीजन है यह हमारा मीशन है मित्तों बैर्मो का भवी सिए तीन को लियरी है चलकर इडियार अंगवाली झाल झाल झाल, झाल